Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो सबसे पहले कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो अगर आप लोग हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से जुड़ जाइए। हमारे चैनल पे सारे एग्ज़ाम जैसे SSC हो गया, रेलवे हो गया, ग्रुप डी हो गया, यूपीएससी हो गया, स्टेट पीएससी हो गया, सारे एग्ज़ाम के अपडेट रेगुलर आपको मिलते रहेंगे, इंपॉर्टेंट अपडेट जो भी कुछ आते हैं। तो अगर आप लोग हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। चलिए देखते हैं गाइज क्या नोटिस है। देखिए, अगर आप लोगों ने SSC CGL का फॉर्म फिलअप किया है, SSC CGL, ठीक है, 2021 का फॉर्म फिलअप अभी कर रखा है, तो सबसे पहले आप लोग जाइए एप्लीकेशन का जो पीडीएफ आप लोगों ने डाउनलोड किया है उसे अच्छे से एक बार रिव्यू कीजिए, चेक कीजिए कोई गलती तो नहीं हुई है, कोई एरर तो नहीं है, कोई करेक्शन करना है कि नहीं करना है, ठीक है। अगर करेक्शन करना है तो देखिए दोस्तों, ये लास्ट मौका है, ठीक है। SSC करेक्शन के लिए पहले तो नहीं देता था, लेकिन अब से चालू कर दिया है SSC करेक्शन के लिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कैसे करेक्ट कर सकते हैं और नोटिस क्या है। तो इसके लिए चलते हैं SSC के वेबसाइट पे। देखिए दोस्तों, 25 जनवरी को ही एक नोटिस आया है, इम्पोर्टेंट नोटिस ऑफ CGL 2021, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या नोटिस है यहाँ पे। इसे ओपन कर लेता हूँ। देखिए इधर मैं खोल के रखा हूँ, ठीक है। I hope आप लोग को दिख रहा होगा। देखिए देखिए दोस्तों, देखिए important notice aspirants of combined graduate level examination 2021 may note the following important instruction regarding correction of online application data, ठीक है। तो देखिए क्या क्या आप करेक्ट कर सकते हैं और कब से कब तक कर सकते हैं। देखिए ये विंडो आपको 28 एक यानी ओपन हो चुका है और कब तक आप लोग कर सकते हैं, 1 तारीख तक। ये नोट कर लीजिए, 1 तारीख तक ही आप लोग करेक्शन कर सकते हैं। इसके बाद SSC आपको मौका नहीं देगी। अगर आप लोग करेक्शन नहीं करते हैं तो आपको फिर बाद में डीबी वगैरह जब आपका सिलेक्शन होगा तब बहुत प्रॉब्लम होने वाली है। और आगे देखते हैं, चलिए देखते हैं आगे क्या है, क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है।
देखिए, during the window a candidate who desires to make any change in his or her application form may correct or modify online application parameters, ठीक है। Candidate will also be able to make change one time registration data, ठीक है। देखिए, SSC का फॉर्म फिलअप किए होंगे तो सबसे पहले रजिस्ट्रेशन किया जाता है, ठीक है। जो पुराना जिनका भी रजिस्ट्रेशन है, ठीक है, उसमें आप चेंज करके आप लोग अप्लाई किए होंगे, चाहे वो उसी पे अप्लाई किए होंगे। लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना, वो पुराना डेटा ओल्ड होने के कारण कभी एड्रेस चेंज हो जाता है, परमानेंट एड्रेस के कहीं आप लोग और शिफ्ट हो जाते हैं तो ये चेंज हो जाता है। तो इसमें बोला गया है ना कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन डेटा जो है उसको भी आप लोग चेंज कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा पॉइंट ये है। तीसरा है, only those candidates will be allowed to make correction in the application form whose completed online application and along with payment of requisite fee if applicable have been received by the commission within specific period। मतलब जो लोग अप्लाई किए हैं और पेमेंट कर चुके हैं, ठीक है, सौ रुपये का जो पेमेंट है वो आप लोग किए होंगे तभी आप लोग करेक्ट कर पाएंगे। नहीं तो क्या होता है ना कि सबमिट करना भूल जाते हैं और पेमेंट भी नहीं करते हैं, तो लगता है कि करेक्शन कर दिया तो अब शायद कुछ हो जाए, तो वैसे नहीं होगा। अगर आपने पूरा फॉर्म फिलअप किया है तो ही आप इसे करेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब देखते हैं आगे क्या है। अब चार नंबर पॉइंट देखिए, If a candidate makes mistake in his updated application also, he will allow to submit one or more correction application after making required corrections and modification. इसका मतलब ये है दोस्तों कि अगर आपने करेक्ट किया लेकिन फिर से वो बाय डिफ़ॉल्ट गलती हो गया आपसे, तो फिर से आप करेक्ट कर सकते थे वन और मोर करेक्ट, ठीक है, एक से ज़्यादा बार आप करेक्ट कर सकते हैं किसी चीज़ को, ठीक है। चौथा यही है। पांचवा देखिए, no more correction in the application form will be allowed after एक दो दो हज़ार बाईस। ऊपर ही आपको बताया कि कब तक LAST DATE है, एक दो, एक फरवरी 2022 तक आप लोग करेक्ट कर लीजिए, उसके पहले ही कर लीजिए, LAST DATE का बिल्कुल वेट मत कीजिए, सबसे पहले एप्लीकेशन चेक करिए आप लोग, ठीक है। अब चलिए आगे का देखते हैं अगला पॉइंट क्या है। दोस्तों अगर हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, यहाँ पे रेगुलर हर एक एग्जाम का अपडेट, इंपॉर्टेंट अपडेट आपको मिल, मिलता रहता है, आपको देख के पता लग ही रहा होगा।
चलिए देखिए six number point, latest modification application will be treated as a valid one, ठीक है। The previous application submitted by such a candidate will be cancel, ठीक है। जो आप मॉडिफाई करेंगे वही आपका अंतिम माना जाएगा, प्रीवियस वाला को कैंसिल समझा जाएगा, इसका मतलब ये है। सातवां देखिए, the commission will levy a uniform correction charges of दो सौ फॉर मेकिंग करेक्शन, ठीक है, and submitting modification correction application first time. First time अगर आप कर, करेक्ट कर रहे हैं तो आपको दो सौ रुपये पे करना है, ठीक है। पाँच सौ रुपये for making correction and submitting modified correction application of second time. अगर आप सेकेंड टाइम कर रहे हैं तो आपको पाँच सौ रुपये पे करना पड़ेगा। The correction charge will be applicable for all candidates irrespective their gender and category. अगर आप देखे होंगे एस टी एस सी जो हैं उनको फ़ी पेमेंट या गर्ल्स को फ़ी पेमेंट नहीं करना पड़ता है SSC के फॉर्म फिलअप में, लेकिन अगर वो लोग भी करेक्शन करना चाहें तो उनके लिए ये फ़ी मैंडेटरी है कि आपको दो सौ रुपया फर्स्ट टाइम और पाँच सौ रुपया सेकेंड टाइम देना है। ये तो कुछ ज़्यादा है, लेकिन अब क्या कर सकते हैं हम, कैरियर से तो आ, मतलब सौ दो सौ रुपया के लिए आप अपना करियर थोड़ी ख़राब कीजिएगा। तो जो भी गलती है उसे सही कीजिए। और चलिए देखते हैं आगे क्या नोटिस में। देखिए नेक्स्ट पॉइंट देखिए क्या लिखा है, the correction charges can be paid only by online mode, ठीक है। भीम यूपीआई से कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से कर सकते हैं, using Visa, Master card, Maestro, RuPay credit debit card से कर सकते हैं। No offline challan facility will be available. देखिए बैंकिंग से जो बैंक से जो चलान के थ्रू पेमेंट होता है वो अवेलेबल नहीं है, ठीक है। The correction charges once paid shall be shall not be refunded under any circumstances nor will it be adjusted against any other examination और सिलेक्शन, ठीक है। मतलब जो पेमेंट आपने कर दिया वो रिफंड किसी भी हालत में नहीं होगा, ठीक है, वो कमीशन के पास चला जाएगा। और देखिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है, before submission of correction application candidate must check they have filled correct details in each field of the form. After expiry of window no change correction modification will be allowed under any circumstances. देखिए बोल रहा ना कि एक बार जो आप करेक्ट कर रहे हैं एक बार फिर से मैच कर लीजिए कि सही से दे रहे हैं ना। अगर विंडो एक्सपायर हो गया मतलब डेट ख़त्म हो गया तो आप कोई चेंज नहीं कर सकते, करेक्शन ना मॉडिफिकेशन कुछ भी चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। और और इसके लिए आप लोग कोई रिक्वेस्ट करता है ईमेल के थ्रू, फैक्स के थ्रू और पोस्ट के थ्रू, तो वो भी कमीशन विचार उस पर नहीं करेगा और रिजेक्ट कर देगा। तो ये है। अब देखिए आगे क्या है।
देखिए यही है लास्ट पेज है और यहाँ अपडेट दिया कि कौन अपलोड किया अंडर सेक्रेटरी पच्चीस एक दो हज़ार इक्कीस। देखिए तो दोस्तों कुछ भी गलत है, सीधा साइट पे जाइए, वहाँ लॉगिन कीजिए रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड से जो आपका लॉगिन आईडी है, और वहाँ लॉगिन करने के बाद CGL का एक टैब खुलेगा, CGL 2021 फॉर्म, वहाँ पे करेक्शन का ऑप्शन है, उस पर क्लिक कीजिएगा तो करेक्शन का ऑप्शन आ जाएगा। जल्दी से करेक्ट कीजिए। और देखिए दोस्तों कित, कितना इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोग तक हम पहुंचाते हैं हर एक एग्जाम का। अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। चलिए दोस्तों वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं और जय हिंद, जय भारत।